Hello my dear students, very good morning to all of you. आप सभी का तहे दिल से स्वागत है इस वीडियो में। अब देखो, आज की इस Current Affairs के वीडियो में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे आप देख सकते हैं। ये पहला क्वेश्चन है बुक्स एंड ऑथर के ऊपर। तो इस वाले क्वेश्चन में मैंने पिछले तीन महीने के जितने भी इम्पोर्टेंट बुक्स एंड ऑथर के क्वेश्चन हो सकते हैं सबकी लिस्ट इंक्लूड कर रखी है। तो ये पूरी लिस्ट आप देख सकते हो। एक ये दूसरी लिस्ट है, इसके बाद में एक तीसरी लिस्ट है। इससे क्या होता है, स्टैटिक जीके भी आपका कवर हो जाता है। इसके बाद में एक प्रश्न है जिसमें देखो कर्नाटक इसका राइट आंसर है। तो इस वाले प्रश्न में कर्नाटक से रिलेटेड जितनी भी स्टैटिक जीके हो सकती है उसको शेयर कर दिया है। ये देखो कर्नाटक का सिंबल्स हो गया, नेशनल पार्क हो गए, सब कुछ है। और हर एक प्रश्न में आपको देखो फोटो भी मिल रहा है। तो अपना ये जो पूरा नोट्स है जिसको आप देख रहे हैं, इसमें स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके नहीं, हम लोग बोलेंगे उसको करंट जीके, जो Current Affairs से रिलेटेड होती है। तो चलिए शुरू करते हैं इसी शानदार नोट्स को। पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटका इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, हाल ही में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लॉन्च किया गया था, जिस पर मैंने आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता रखी हैं। अब यहाँ पर क्या है कि इसको लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा कर्नाटका। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आपको तो बता चुका हूँ। अब आपको समझना है कि यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट्स यानी कि कर्नाटका के बारे में स्टैटिक जीके आपको समझना है। कर्नाटका में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? अंसी, बांदीपुर, बैनरघाटा, कुद्रेमुख, नागरहोल, ये सभी वहाँ के नेशनल पार्क हैं। उसके बाद में thermal power plant in Karnataka, एक है रायचूर, दूसरा है बेल्लारी। इसके बाद में यूनेस्को की तरफ से हेरिटेज साइट्स इन कर्नाटका, पहला है group of monuments at Hampi, उसके बाद में है मॉन्यूमेंट्स एट पट्टडाकल, इसके बाद में है वेस्टर्न घाट्स, ठीक है। इसके बाद में है स्टेट के सिंबल्स हम लोग देखेंगे। यहाँ का जो एनिमल है, स्टेट एनिमल, वो है एशियन एलिफेंट। स्टेट बर्ड कौन सी है? इंडियन रोलर। फ्लावर कौन सा है? लोटस। ट्री कौन सा है? संडलवुड। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में गैस्ट्रिक कैंसर नामक पुस्तक को किसने लॉन्च किया है? तो एक कैंसर के बारे में बताने वाली एक पुस्तक जिसका नाम है गैस्ट्रिक कैंसर, इसको लॉन्च किया है जितेंद्र सिंह ने। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है। आप इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं। ये आप इसका फ़ोटो देख सकते हैं जिसका पुस्तक का नाम है गैस्ट्रिक कैंसर, कैंसर के बारे में ये पुस्तक है जिसको जितेंद्र सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है। इस पुस्तक को डॉक्टर अशोक के वैद्य के द्वारा संपादित किया गया है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इससे जुड़े हुए बुक्स एंड ऑथर के पिछले तीन महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट हैं उनको रिवाइज करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि हमारे Current Affairs में पूरी कोशिश रहती है कि आपको Current Affairs के साथ साथ में करंट जीके सबसे ज़्यादा तैयार हो जाना चाहिए। देखो, एक पुस्तक लॉन्च हुई थी जिसका नाम है how the onion got its layer, और इस पुस्तक के लेखक का नाम है सुधा मूर्ति। ठीक है, इसमें क्या था कि इस पुस्तक को ऑडियो फॉर्मेट में लॉन्च किया गया था बच्चों के लिए। इसके बाद में है shuttling to the top the story of PV Sandhu Sindhu, इसको लॉन्च किया था कृष्ण स्वामी वी ने, जिसमें पीवी सिंधु की लाइफ के बारे में, उसकी जर्नी के बारे में बताया गया था। इसके बाद में है बायोग्राफी ऑफ मेलेनिया ट्रम्प, जिसको मैरी जॉर्डन के द्वारा लिखा गया था। उसके बाद में था Kobe Bryant and Wesley King, जिसको कोबे ब्रायंट और वेस्ले किंग के द्वारा लिखा गया था। इसके बाद में कौन सा था, an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar, इसको लिखा था सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागवेंकर ने। इसके बाद में पुस्तक है the adventure of the daredevil democrat, इसको लिखा था नवीन पटनायक ने। सारी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसके बाद में chronicles of change champions in New Delhi, इसको लिखा था स्मृति ईरानी ने। तो ये सारी पुस्तक हैं, इसमें आप तीसरा सेट देख सकते हैं। तीसरा था मैसेजेस फ्रॉम मैसेंजर्स, इसको लिखा था प्रीति के श्रॉफ ने। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है the thin mind map book, इसको लिखा था धर्मेंद्र राय ने। अ चाइल्ड ऑफ डेस्टिनी, इसको लिखा था के रामकृष्णा ने। ठीक है, तो यहाँ पर I hope आपको Current Affairs के साथ साथ में स्टैटिक जीके पढ़ने में बहुत अच्छा लग रहा होगा। और, और अगर आपको मेरा ये कंटेंट अच्छा लगता हो, जो कि क्वालिटी वाइज पूरे इंडिया में नंबर वन है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये मत सोचे कोई और लाइक करेगा, आप लोग करेंगे तभी बात बनेगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले आपको बता दूँ कि हमारा जुलाई महीने का Current Affairs लॉन्च हो चुका है। अगर आपने उसको परचेस नहीं किया है तो आप उसको जाकर ले सकते हैं। खास बात ये है कि इस चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको 50% का ऑफ दिया जाएगा। तो ऑफ़र कोड जो मैं आपको बता रहा हूँ किसी और को मत बताना। एक ऑफ़र कोड है जिसका नाम वैल्यू है O double F E R offer fifty. इस ऑफ़र कोड को यूज़ करना है, एक बार अच्छे से बता देता हूँ, O double F E R offer बिना स्पेस दिए लिखना है फिफ्टी। तो OFFER50 कोड का यूज़ करेंगे तो जुलाई में आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
ठीक है, तो जितने लोग चैनल को रेगुलर देखते हैं सिर्फ उनको ही कोड पता है, उन्हें ही डिस्काउंट मिलेगा। जो बाहर से आकर लेगा उसको डिस्काउंट नहीं मिल पाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने पूर्व ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज जिनका नाम है रेयन हैरिस को अपना नया बॉलिंग कोच बना लिया है? तो आईपीएल की शुरुआत आपको पता होगा होने वाली है और आईपीएल की एक टीम है जिसका नाम है दिल्ली कैपिटल्स। दिल्ली कैपिटल्स ने ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज जिनका नाम है रेयान हैरिस उनको अपना नया बॉलिंग कोच बना लिया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं, ये है रेयान हैरिस जो कि दिल्ली कैपिटल्स के बॉलिंग कोच होंगे, रेयान हैरिस। इसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, दिल्ली कैपिटल्स के जो कैप्टन हैं उनका नाम है श्रेयस अय्यर, चेयरमैन का नाम है पार्थ जिंदल और इसके ऑनर का नाम है जीएमआर ग्रुप 50% और जिंदल सौ ग्रुप 50%, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, वर्ष 2020 में जो आईपीएल होने वाला है उसके बारे में जानते हैं। ये शेड्यूल्ड है, अभी आपका देखो अगस्त चल रहा है, सितंबर से मज़े ही मज़े हैं आईपीएल देखो खूब जमकर। 19 सितंबर से 10 नवंबर 2020 तक आईपीएल चलेगा। इसका प्लेस क्या है, यूएई में इस बार इसको आयोजित किया जा रहा है और टोटल इस बार आठ टीमें इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। हालांकि सभी टीम के खिलाड़ी वहां पर पहुंच चुके हैं और अभी वो क्वारंटाइन कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन बनेगा कि Assam higher secondary education council ने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इस बार के जो शैक्षिक वर्ष है उसके पाठ्यक्रम का कितना प्रतिशत कम करने का डिसीजन लिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 30% सिलेबस जो है इस बार कम कर दिया है किसने, आसाम हायर सेकेंडरी एजुकेशन के द्वारा कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा और ये लागू हो जाएगा सभी ग्यारहवीं और बारहवीं बच्चा कक्षों क्लासों के जो साइंस या फिर नॉन साइंस वाले ग्रुप एक वाले ग्रुप होते हैं उन सभी के लिए एप्लीकेबल हो जाएगा। अगला प्रश्न बनेगा कि ब्रिटिश ओपन 2020 गोल्फ का खिताब किस महिला खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो ब्रिटिश ओपन 2020 गोल्फ का खिताब जो है इसको जीता है सोफिया पोपोव ने। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में सोफिया पोपोव ने इसको जीत लिया है, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप सोफिया का फोटो भी देख सकते हैं जिन्होंने इस इवेंट को जीत लिया है, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा और इसका आपने फोटो भी देख लिया है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश ने अपना पांचवा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है जिसका नाम है गाओफेन नाइन को लॉन्च कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा option number D, China will be the right answer. तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चाइना देश ने हाल ही में अपना पांचवा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह जिसका नाम है गाओफेन नाइन को लॉन्च कर दिया है। तो option number D will be the right answer. यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं, गाओफेन नाइन जिसको हाल ही में लॉन्च किया जा रहा है चाइना देश की तरफ से। अगला प्रश्न देखो क्या बना है, सगुन गिफ्ट एंड इंश्योरेंस नामक एक बीमा पॉलिसी है, इसको किसने लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जनरल इंश्योरेंस वर्टिकल यानी कि एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने एक अपने आप में एक पहली प्रकार का सगुन गिफ्ट एंड इंश्योरेंस नाम से एक बीमा पॉलिसी की शुरुआत करी है। और इस बीमा पॉलिसी की सबसे खास बात यह है कि इस बीमा पॉलिसी को आप किसी को गिफ्ट कर सकते हो, किसी दूसरे व्यक्ति को। इसमें कोई मतलब नहीं है कि इस बीमा पॉलिसी को लेने वाला जो ऑनर है उसी को लेना है, आप किसी को भी दे सकते हो। आपका फैमिली का हो सकता है, आपके फैमिली से बाहर का रिश्तेदारी का हो सकता है। इवन सबसे खास बात यह है कि आप अपने घर में काम करने वाले काम वालों को या फिर ड्राइवर को या फिर आपके कुक को, किसी को भी आप ये पॉलिसी परचेज करके दे सकते हैं। इस वजह से बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है। ये एक पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है जिसका नाम है सगुन और ये आप किसी को भी दे सकते हो। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है और इसके जो एमडी और सीईओ हैं वो हैं पीसी कांडपाल, प्रकाश चंद्र कांडपाल। आगे चलते हैं, ये पुस्तक वाला क्वेश्चन हमने कर लिया था, बुक्स एंड ऑथर वाला कर लिया था, इसके बाद में ये वाला भी कर चुके हैं, कर्नाटका वाला। अगला प्रश्न है, हाल ही में यूईएफए चैंपियंस लीग 2019 से 20 का खिताब किस टीम ने जीत लिया है? तो एक बार फिर से देखेंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बेयर्न म्यूनिच इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में यूईएफए चैंपियंस लीग 2019 से 20 का खिताब बेयर्न म्यूनिच टीम ने जीत लिया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इस टीम का फोटो भी देख सकते हैं, रेड जर्सी में इस टीम ने इस यूईएफए चैंपियंस लीग 2019 से बीस, बीस को जीत लिया। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में university of university college London के छात्रों ने दुनिया के सबसे तेज इंटरनेट का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। इस नई स्पीड की यह नई, यह नई स्पीड कितनी है? तो आंसर हो जाएगा 178 टेरा बिट्स, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुनिया की सबसे तेज इंटरनेट स्पीड प्राप्त कर ली गई है। यहाँ पर हम लोग अभी नॉर्मली जो यूज़ करते हैं टेन एम बी पी एस, ठीक है, जी बी पी एस की तो बात ही नहीं है, ten M B P S, twenty M B P S, ये स्पीड नॉर्मली हम लोग यूज़ कर रहे होते हैं, या फिर इससे भी कम, ठीक है, या फिर इस समय जो अलग से ब्रॉडबैंड लगवाते हैं वो हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात हो रही है वन सेवेंटी एट टेराबिट्स, इसको समझेंगे, पहले ये समझो वन सेवेंटी एट टेराबिट्स का मतलब क्या हुआ। इसका मतलब हुआ एक लाख अठहत्तर हज़ार जी बी पी एस, ठीक है। तो जी बी पी एस से अगर कंपेयर करोगे तो ये इतना जी बी पी एस हुआ। तो इसको लंदन यूनिवर्सिटी, लंदन कॉलेज की स्टूडेंट ने एक्सपेरिमेंट करके इसको अचीव किया है। और अगर पिछले स्कोर की बात करी जाए तो अभी तक दुनिया का जो सबसे फास्टेस्ट इंटरनेट था वो जापान के इंस्टीट्यूट फॉर कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ के पास में था, जिसकी स्पीड थी 172 टेराबाइट्स। अब इस स्पीड को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि अगर इस स्पीड से हम लोग नेटफ्लिक्स की पूरी लाइब्रेरी, नेटफ्लिक्स की पूरी लाइब्रेरी की बात हो रही है तो नेटफ्लिक्स की पूरी लाइब्रेरी को एक सेकंड से भी कम समय में हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब आप उस पर क्लिक करोगे और वो पूरा डाउनलोड हो जाएगा। ये इसकी स्पीड आप समझ सकते हो। साथ ही साथ में इसमें आपको बता दूं कि इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि इतनी स्पीड कितनी होगी। आ, जो पिछले साल आपको पता होगा एक ब्लैक होल का इमेज जारी किया गया था और उस पूरे इमेज का जो डेटा था उसको एक घंटे से भी कम समय में ये डाउनलोड कर सकता है। अगला प्रश्न है, एसबीआई म्यूचुअल फंड कंपनी के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा विनय टोनसे। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। अश्विनी भाटिया पर क्लिक करके मत आ जाना। अश्विनी भाटिया कौन है? अश्विनी भाटिया इनसे पहले एसबीआई म्यूचुअल फंड के प्रबंध निदेशक हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने, उन्होंने हा, उनको हाल ही में एसबीआई का नया मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है और उनकी जगह पर विनय टोनसे को एसबीआई म्यूचुअल फंड का नया प्रबंध निदेशक और सीईओ बना दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Vinay Tonse as MD and CEO of SBI mutual fund, ठीक है, इनका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा, कंटेंट बहुत शानदार आपको दिया गया है। आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि टोक्यो ओलंपिक्स 2021 के लिए भारतीय टीम का ऑफिशियल स्पॉन्सर किसे बनाया गया है। और आपको बताना चाहूँगा वन लाइनर Current Affairs के रिवीजन के लिए अलग से एक वीडियो बनाया जा रहा है हमारे चैनल पर, जिसमें कुछ करंट जीके के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी इंक्लूड कर रखे हैं। तो अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के चैनल पर जाकर आप उसको देख सकते हैं। Thank you for watching this awesome video.